पर जिन पेशेंट्स को एलर्जिक राइनाइटिस, मतलब एलर्जी की वजह से नाक में छींके आना, नाक से पानी आना, नाक बंद होना, इसकी समस्या होती है। जैसे उनको कोई भी दिक्कत आती है तो वो सोचते हैं ये हुआ होगा, ये हुआ होगा, या फैमिली में ऐसा था तो उनको डॉक्टर साहब ने ये दवा दी थी, तो वो सेल्फ ट्रीटमेंट करना शुरू कर देते हैं। खांसी किसी वजह से होती है, मरीज़ को गले में कोई प्रॉब्लम है, मरीज़ को चेस्ट में कोई प्रॉब्लम है, वो रो के ही अपनी बात बताते हैं। और साथ में जहाँ पे उनको तकलीफ़ होती है कई बार वो हाथ वहाँ ले जाते हैं। और भी कई चीज़ों में, किसी को कान के पर्दे में सुराख है उसमें भी टिनिटस हो सकता है, मिडिल ईयर में कोई इन्फेक्शन है उसमें इन्फेक्शन टिनिटस हो सकता है, इंटरनल ईयर नर्व्स में कोई प्रॉब्लम है उसमें टिनिटस हो सकता है। तो कई बार इतना हेवी नॉइज़ पॉल्यूशन से बच्चे की नर्व्स डैमेज हो सकती है।
नमस्कार, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं हमारा खास कार्यक्रम हेलो डॉक्टर। और एक बार फिर पहुंचे हैं हम मंगलापुरी में स्थित सिंघल हॉस्पिटल में और आज हमारे साथ मौजूद हैं E N T specialist doctor Manoj Kumar. जैसे जैसे मौसम बदलता है नाक कान गले की बीमारियां शुरू हो जाती हैं। गला दुखना, छींक आना, खांसी उठना, ये क्यों होता है, क्या इसकी मुख्य वजह है और इससे कैसे बचाव करें, और एक बार हो गया तो क्या कुछ आपको ध्यान रखना है, ये समझने के लिए आज हम डॉक्टर साहब के पास पहुंचे हुए हैं। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
नमस्कार जी, thank you.
doctor Manoj, सबसे पहले आपका पहला इंटरव्यू है, मैं चाहूँगा एक बार अपना एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दें, कब से प्रैक्टिस कर रहे हैं और कितना अनुभव है।
मैंने master of surgery M S E N T में किया है पटना मेडिकल कॉलेज से, और एम एस किए हुए उसके पहले एम बी बी एस किया S K M C S से, और मुझे एम एस किए हुए अब पच्चीस साल से ज़्यादा हो गए।
डॉक्टर साहब, जो नाक कान गले की जो बीमारियां हैं उससे अक्सर लोग परेशान रहते हैं। मौसम जैसे ही बदलता है गले में खराश शुरू हो जाती है, जुकाम शुरू हो जाता है, नाक बहनी शुरू हो जाती है, तो इसकी इससे कैसे बचाव किया जाए?
देखिए, आपने बहुत अच्छा और बहुत समय के हिसाब से ये सवाल किया है। अभी क्या है, स्प्रिंग सीजन है, है ना। स्प्रिंग सीजन में क्या होता है, चारों तरफ फूल खिले होते हैं, उनके पॉलेंस एटमॉस्फेयर में बहुत होते हैं, परागकण जिनको हम हिंदी में बोलते हैं, वो दिखते भी नहीं हैं। पर जिन पेशेंट्स को एलर्जिक राइनाइटिस, मतलब एलर्जी की वजह से नाक में छींके आना, नाक से पानी आना, नाक बंद होना, इसकी समस्या होती है, वो ये स्प्रिंग सीजन में बहुत ज़्यादा हो जाती है, क्योंकि एक तो ड्राई सीजन है, चारों तरफ डस्ट बहुत है, पॉलेंस एटमॉस्फेयर में बहुत हैं। तो हम लोगों को ये कहते हैं कि जिन लोगों को भी एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम है, वो अगर मास्क लगा के रखेंगे तो उनको ये प्रॉब्लम थोड़ी कम होगी क्योंकि एक्सपोजर कम होगा जो भी एलर्जेंस है एटमॉस्फेयर में, पॉलेंस, डस्ट वगैरह से।
और एक बार में एक बार अगर गला पक गया या फिर शुरुआत हो गई गले में कांटा चुभने की, तो वो पूरा प्रोसेस चलेगा ही। क्या वो दवाई से कंट्रोल हो जाता है? क्योंकि मेरा पर्सनल अनुभव तो ये कहता है कि एक बार अगर कांटा चुभना शुरू हो गया तो चाहे आप दवाई पी लो, चाहे दवाई खा लो, कुछ भी कर लो, वो ठीक होना ही नहीं है, वो होगा अपने समय से ही।
ऐसी बात <laughs> नहीं, ऐसी बात नहीं है। देखिए होता क्या है हमारे यहाँ अक्सर जो हमारे पास पेशेंट्स आते हैं वो पहले खुद से इलाज करना शुरू कर देते हैं। जैसे उनको कोई भी दिक्कत आती है तो वो सोचते हैं ये हुआ होगा, ये हुआ होगा, या फैमिली में ऐसा था तो उनको डॉक्टर साहब ने ये दवा दी थी, तो वो सेल्फ ट्रीटमेंट करना शुरू कर देते हैं। और उसके बाद सेल्फ ट्रीटमेंट से नहीं अगर उनका ठीक होता है तो फिर वो आसपास के किसी मेडिकल हॉल में चले जाते हैं, जी मुझे कोई दवाई दे दो ठीक हो जाए। तो इससे बचना चाहिए क्योंकि दवाइयाँ जो हैं वो ऐसा नहीं है कि हर मरीज़ को एक ही दवा सूट करेगी। हमारे में कहा जाता है कि हर इलाज पेशेंट के हिसाब से कस्टम मेड होना चाहिए, मतलब जितनी उसको ज़रूरत है उस हिसाब से इलाज होना चाहिए। तो मरीजों को अंदाज से वो अपना इलाज करते रहते हैं, ये नहीं करना चाहिए। एक बार
और ये भी कहा जाता है कि अगर शुरुआत में ही दवा खा लेंगे तो अंदर जो बलगम है, जो गंदगी है, वो जमी रह जाएगी, और अगर उसको होने देंगे तो अंदर का पूरा गंद बाहर निकल जाएगा।
ये सारे आ, क्या बोलते हैं, भ्रांतियां हैं लोगों में, मिसकंसेप्शन, इनसे बचना चाहिए। कोई तकलीफ़ हो आप डॉक्टर से मिलिए और डॉक्टर्स की सलाह पे चलिए, तो मेरा ख्याल है कि जल्दी ठीक होने के आसार ज़्यादा होते हैं अगर आप टाइम से डॉक्टर को मिलेंगे।
तो मतलब मतलब ये समझा जाए कि नॉर्मल खांसी जुकाम के लिए भी डॉक्टर से मिलना पड़ेगा।
देखिए खांसी जुकाम जो है वो जुकाम तो आप कह सकते हैं कि एलर्जिक हो सकता है, वायरल हो सकता है, लेकिन खांसी की कई वजह हो सकती है।
जी।
खांसी अपने आप में बड़ी बीमारी नहीं है, खांसी किसी वजह से होती है। मरीज़ को गले में कोई प्रॉब्लम है, मरीज़ को चेस्ट में कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, और कहीं कोई दिक्कत है, कई बार कई बार कुछ हार्ट प्रॉब्लम्स में भी खांसी होती है। तो खांसी को नॉर्मल या एबनॉर्मल कहना मेरे ख्याल से उचित नहीं है, उसके कारण को ढूंढ के उसका इलाज करना सही रहेगा।
डॉक्टर साहब, जैसे वायरल खांसी जुकाम की हम लोग बात कर रहे हैं तो बच्चों में अक्सर देखा जाता है वो ठंडे गर्म का ध्यान नहीं रखते हैं, कुछ भी खा लेते हैं, कुछ भी पी लेते हैं, कुछ भी टच कर लेते हैं। तो माता पिता को आज आप क्या संदेश देना चाहेंगे, कैसे वो अपने बच्चों का ध्यान रखें और उनको कैसा पता चले कि बच्चे को तकलीफ हो रही है?
देखिए जो छोटे बच्चे होते हैं, मैं एकदम छोटे बच्चों से शुरू करूँगा, जो दो साल के नीचे के बच्चे हैं मान लीजिए, वो बोल नहीं सकते, है ना, उनको हमें समझना पड़ता है या माता पिता को समझना पड़ता है।
जी
उनका एक ही होता है, जो छोटे बच्चे होते हैं वो रो के ही अपनी बात बताते हैं, और साथ में जहाँ पे उनको तकलीफ़ होती है कई बारी वो हाथ वहाँ ले जाते हैं।
जी।
अब मान लीजिए उनको कान की तकलीफ़ है तो वो कान की तरफ हाथ करके रोना शुरू कर देते हैं, ठीक है। तो कभी भी अगर कोई छोटा बच्चा है जो बेचारा बोल नहीं सकता है या बच्ची है जो बोल नहीं सकती है, तो उसको अगर वो रो रहा है कंटिन्यूस, अब बच्चा क्या है, उसको भूख लगेगी तो भी रोएगा, उसको बाथरूम जाना तो भी रोएगा, उसका आ, क्या बोलते हैं उसको जो पहनते हैं डायपर्स, डायपर्स गीला हो गया तो भी रोएगा। तो लेकिन ये सारे जो नॉर्मल जिस टाइम में वो रोता है, उसके अलावा एक बोलते हैं कि कंटिन्यूसली क्राई कर रहा है वो, हाँ ये सब आप कर दिया, आपने खाना खिला दिया, उसके डायपर्स बदल दिया, सब कुछ कर दिया, फिर भी वो रोए जा रहा है। कभी कोई पेट पकड़ के रोता है, कभी कोई कान पकड़ के रोता है। तो जब बच्चा इस तरह से जो उसकी रोज़ की ज़रूरतें हैं उनके पूरा होने के बावजूद भी अगर रोना उसका बंद नहीं हो रहा है तो ज़रूर डॉक्टर के पास ले जाना चाहिए और ढूंढने की कोशिश करनी चाहिए कि भाई क्यों रोए जा रहा है, क्यों रोए जा रहा है।
डॉक्टर साहब, एक समस्या है लोगों में, कुछ लोगों की शिकायत रहती है कि कानों में उनके आवाज़ें आती हैं, सीटी बजने की, कुकर सीटी बजने की, ड्रिल मशीन की, उसको टिनिटस कहते हैं। तो ये टिनिटस होता क्या है और क्या इसका इलाज संभव है? क्योंकि एलोपैथिक में कहीं कहीं कहा जाता है इसको कोई इलाज ही नहीं है, इसकी आदत डालनी पड़ेगी।
देखिए ऐसा है, टिनिटस भी जैसे मैंने कहा अपने आप में कोई बीमारी नहीं है। टिनिटस किसी वजह से होती है। जैसे कान में ब्लॉकेज है किसी के, उसकी वजह से भी उसकी हियरिंग कम होगी तो टिनिटस हो सकता है। कुछ स्पेशल या विशेष बीमारियां होती हैं, मीनियर्स डिजीज़ जैसे कहते हैं, उसमें भी टिनिटस होता है। और भी कई चीज़ों में, किसी को कान के पर्दे में सुराख है उसमें भी टिनिटस हो सकता है। मिडिल ईयर में कोई इन्फेक्शन है उसमें इन्फेक्शन टिनिटस हो सकता है। इंटरनल ईयर नर्व्स में कोई प्रॉब्लम है उसमें टिनिटस हो सकता है। तो टिनिटस के सैकड़ों कारण हो सकते हैं, जिनमें बहुत सारे जो ऐसे हैं जिनका इलाज संभव है। लोग ये मान के चलते हैं कि नहीं इलाज है, ऐसा ये मानना गलत है। बहुत छोटी छोटी बीमारियों में भी टिनिटस हो सकता है। कान के अंदर वैक्स भर जाता है, बंद हो जाता है और भारी होता है, सुनाई कम देता है, उसमें भी टिनिटस होता है। वो तो कान का वैक्स निकाल दीजिए, ठीक हो जाएगा।
कुछ लोग कहते हैं कि वैक्स भी निकलवा लिया, पर्दा भी चेक करा लिया, कुछ भी नहीं है, लेकिन आवाज़ आ रही है दोनों कानों के बीच से, ऐसा लगता है कि दिमाग से आवाज़ आ रही है।
पर्दे के पर्दे के पीछे मिडिल ईयर होता है, तो हमें उसको चेक, हम उस उनके लिए एक टेस्ट सजेस्ट करते हैं, उसको बोलते हैं ऑडियोमेट्री, और एक टेस्ट होता है जिसको बोलते हैं टिम्पेनोमेट्री। इनसे क्या होता है कि जो कान के पर्दे के पीछे के जो पार्ट्स हैं, जैसे मिडिल ईयर है वो हम देख नहीं सकते डायरेक्ट, इंटरनल ईयर है वो हम देख नहीं सकते डायरेक्ट। तो ये जो कान के पार्ट्स हैं इनको एसेस करने के लिए हमें टेस्ट करवाने की ज़रूरत पड़ती है। कई बार हम सी टी स्कैन भी करवाते हैं ब्रेन का। तो बहुत सारी बीमारियां हैं जिसमें कि टिनिटस को ठीक किया जा सकता है। कुछ ऐसी बीमारियां ज़रूर है, एक बोलते हैं idiopathic subjective tinnitus. Idiopathic क्या होता है, जिसमें किसी कारण का पता नहीं चलता, पर उनका परसेंटेज बहुत कम है, उसमें थोड़ी दिक्कत आती है। उसमें भी कुछ दवाइयाँ हैं देने से ठीक होते हैं मरीज़, कुछ मरीज़ ठीक नहीं होते, बट उनका परसेंटेज बहुत कम है, बहुत रेयर है वो, ठीक है। बाकी में टिनिटस को ठीक किया जा सकता है।
डॉक्टर साहब, आजकल देखा जाता है जो युवा वर्ग है हमारे देश का, चौबीस घंटे कानों में जो है वो लीड लगा के रखता है, ईयर प्लग्स लगा के रखता है, बिना कोई फिक्र किए, बिना कोई चिंता किए, उनके लिए कितना घातक साबित हो सकता है। और इसी से जुड़ा एक और मेरा सवाल ये है कि सुनने, जब कोई गाने सुनता है तो कितने डी बी तक हमारा कान जो है उसको सह सकता है, कितना मैक्सिमम डी बी वो होना चाहिए कि उतनी आवाज़ में उसको वॉल्यूम रखनी चाहिए?
देखिए, नॉइज़ पॉल्यूशन तो बहुत कॉमन वर्ड सब लोग जानते हैं आजकल, तो ये भी जो आप बात कर रहे हैं वो भी एक तरह का नॉइज़ पॉल्यूशन ही है।
जी जी, नॉइज़ पॉल्यूशन की मैं बात कर रहा हूँ। जी,
रही बात कि कितना एक्सपोजर सही है कितना गलत है, तो कान में ईयरफोन हम हमेशा सबको सलाह देते हैं कि आप कभी भी बहुत लंबे टाइम तक मत लगाइए। आप पंद्रह मिनट लगाइए, पाँच मिनट का गैप दीजिए, लाउड, बहुत लाउड वॉल्यूम नहीं रखिए। और इससे रिलेटेड और एक चीज़ है जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। ऐसे कई केसेज हमारे पास आए हैं। आजकल कोई भी फंक्शन होता है, जैसे शादियाँ होती हैं और कोई फंक्शन होता है, उसमें डी जे म्यूजिक बहुत लाउड बजता है।
बहुत हाई फाई। जी
और कई बार मैं जा कर के उनसे रिक्वेस्ट भी करता हूँ कि वॉल्यूम थोड़ा सा लो कर दो, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे वहाँ पर डांस करते रहते हैं, उनका कान बड़ा डेलिकेट होता है।
जी जी
तो कई बार इतना हेवी नॉइज़ पॉल्यूशन से बच्चे की नर्व्स डैमेज हो सकती है, और कई बारी तो वो ठीक भी हो जाते हैं, कई बारी परमानेंट नर्व डैमेज हो सकती है और उनको सुनने में दिक्कत आ सकती है।
और ये ये ध्यान उनको खासतौर पर रखना है जिनके यहाँ बच्चे नए नए पैदा होते हैं और उनकी खुशी में वो डी जे पार्टी करते हैं, बच्चे के कान डैमेज हो सकते, बचा भी बता भी नहीं सकता है वो।
ऐसे
तो ये चीज़ बहुत ध्यान से आपको समझनी चाहिए डॉक्टर साहब से आज। और अगर ये इंटरव्यू पसंद आए तो आगे भी आपको शेयर करना चाहिए। जो बच्चों की तो हम लोग बात कर रहे हैं, बड़े जो होते हैं तो उनको क्या कुछ, कितनी गंभीरता से इस मामले को लेना चाहिए?
सबको लेना चाहिए गंभीरता से। बच्चों में ये होता है कि बच्चे हमेशा पेरेंटल केयर में रहते हैं, तो पेरेंट्स को केयर करना चाहिए, क्योंकि बच्चों को उतनी समझ नहीं है। एडल्ट्स के साथ ये सुविधा है कि उनको खुद की समझ है, तो उनको खुद बचाओ वो कर सकते हैं, उनको बस जानकारी होनी चाहिए जी लाउड नॉइज़। देखिए, जितना वॉल्यूम जाएगा, जैसे सपोज कीजिए सिक्सटी, जो हम जैसे नॉर्मल कन्वर्सेशनल वॉइस है हमारी, जो बातचीत हम आराम से करते हैं, वो तकरीबन सिक्सटी फाइव डेसिबल की है, ठीक है। उसके जितना हम ऊपर चलते चले जाएंगे उतना कम समय का एक्सपोजर होना चाहिए। सपोज कीजिए कहीं पे हंड्रेड डेसिबल की आवाज़ है, तो बहुत ज़्यादा देर आप रहेंगे तो आपको दिक्कत आएगी, है ना।
जी जी जी
तो हमेशा ये रखना चाहिए कि भाई जितना ज़रूरत है उससे ज़्यादा लाउडनेस ना हो, है ना, और जितनी ज़रूरत है उससे ज़्यादा टाइम ड्यूरेशन ना हो। और किसी भी चीज़ को एक्स्ट्रा एक्सपोजर किसी चीज़ का नहीं होना चाहिए। अति सर्वत्र वर्जित होता है ना।
बिल्कुल। वॉइस एक्सपोजर की हम जो बात कर रहे हैं, डी जे की बात कर रहे हैं, डी जे आपके कान के पास होता है, आप एंजॉय कर रहे होते हैं, डांस कर रहे होते हैं, उसके एक्सपोजर से बहुत सारी बीमारियां तो होती हैं। साथ में अभी जो हम टिनाइटिस की बात कर रहे थे, वो भी इस साउंड एक्सपोजर से हो सकती है और ये ज़िंदगी भर भी रह सकती है ये बीमारी। आपको सचेत कर दें। डॉक्टर साहब, अगर आपको से कोई मिलना चाहे, जो भी लोग आपको देख रहे हैं, आपसे कंसल्ट करना चाहें, तो सिंघल हॉस्पिटल में आपका क्या कुछ टाइमिंग रहेगा और यहाँ क्या कुछ स्पेशलिस्ट है?
यहाँ पे सारी फैसिलिटीज है, हम तो सारे पेशेंट्स देखते हैं। और टाइमिंग मेरा यहाँ पे सिंघल हॉस्पिटल में ग्यारह से बारह बजे का है दिन का। संडे को मैं नहीं आता हूँ unless until there is an emergency. ठीक है।
तो अब होली आ रही है, सब लोग जो है गाने बजाने करेंगे, डीजे पे डांस करेंगे, उनको तो आज ये देखना चाहिए।
होली में गाने बजाने के साथ साथ और एक चीज़ का ध्यान रखना पड़ेगा, जो कलर पानी मारते हैं बच्चे बलून, कई बार उनकी वजह से इंजरी हो जाती है कान में।
उनकी वजह से भी हो जाती है।
और जिन लोगों के पर्दे में, कान के पर्दे में पहले से सुराख है किसी भी बीमारी की वजह से, उनके कान में पानी चला जाए तो फिर तुरंत इन्फेक्शन हो जाता है। तो इससे भी होली में ज़रा सा नाक कान और गले में रंग जाने से बचाएं, पानी जाने से बचाएं। सबसे हमारा ये अनुरोध रहेगा कि अब बच्चों को भी बचाएं।
तो बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रिया हमसे बात करने के लिए डॉक्टर साहब।
धन्यवाद।
हेल्थ is wealth, जो हमारा शरीर है, जो हमारा स्वास्थ्य है, वही हमारी दौलत है। और इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए आपको सभी चीज़ों का ध्यान रखना है। जो जो सुझाव आपको डॉक्टर साहब ने दिए हैं उनका ध्यान रखना है। और ये इंटरव्यू आप आगे भी शेयर करें अपने सर्कल्स में, अपने फ्रेंड सर्कल में, ताकि और भी लोगों तक ये जागरूकता पहुंच सके। बहरहाल इस खबर में इतना ही। देश और दुनिया की बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए India time twenty four news.
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।